हेलो फ्रेंड्स, जब आपका मन नहीं कर रहा है कोई भी सब्जी खाने का, तब आप बना सकते हैं बरबटी की भी सब्जी। तो ये छोटे दाने वाली बरबटी जिसे मैंने दुकान से ला लिया है, इसको हमें जब बनाना है तब इसको आपको चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रखना पड़ता है ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। और ये सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है, सभी को पसंद आती है, आपके बच्चों को भी पसंद आएंगी। चलिए इसको पहले भिगाते हैं और फिर मैं आपको बताऊंगी इसको कैसे बनाना है। सिंपल तरीके से मैं आपको बता के दिखाने वाली हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी ये बनती है, ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको और बहुत अच्छी स्वादिष्ट सब्जी आप बना सकते हैं। और हफ्ते में एक दिन ये सब्जी आप बनाएं, ये बहुत ज़्यादा पौष्टिक भी होती है। बच्चे हो या बड़े हो, सभी के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो ये भिगो दिया है, पानी अच्छे से मैंने इसमें डाल के इसको रख देना है हमें ढक के। तो रात में ही मैंने इसको भिगो दिया है, अगले दिन मैं सुबह आपको दिखाती हूँ ये कितनी भीग चुकी है। ये देखिए इसके दाने बड़े हो गए। इसको हमें दो से तीन बार वॉश कर लेना है। दो तीन पानी से धोने के बाद इसमें आप देख ले कुछ कंकड़ तो नहीं है। तो दो तीन बार आपको वॉश करने के बाद इसको हमें रखना है कुकर में। तो आप चाहे तो तड़का लगाने के बाद भी कुकर में रख सकते हैं और दो से तीन सीटी आप दे सकते हैं। बहुत जल्दी ये पक जाती है। तो मैं पहले कुकर में इसको रखूँगी और दो से तीन सीटी देने वाली हूँ। उसके बाद इसको मैं तड़का दूँगी, फ्राई करेंगे। तो कुकर में रख दिया है मैंने, पानी डाल दिया है थोड़ा ऊपर तक, नमक हल्दी भी हमें डाल ही देना है, आप चाहें तो बाद में भी डाल सकते हैं। तो लगभग मैंने इसमें चार सीटी की है इसको, आप भी देख लीजिएगा। कुकर के ऊपर डिपेंड करता है, अगर पुराना कुकर है थोड़ा टाइम लगता है, नए कुकर में जल्दी सीटी होती है। और आप देख लीजिए, चेक कर लीजिए, नहीं अच्छे से हुआ है तो आपको इसको अच्छे से बॉईल कर लेना है। इसके बाद बॉईल करने के बाद आप देखिएगा ये ऐसा होना चाहिए, इसको हाथों से आप फोड़ के देखिए, एक दाने को फूट रहा है, अच्छे से पक चुका है, तभी आप तड़का दीजिएगा। तो ये पक चुका है अच्छे से। अब तड़के की चलिए करते हैं तैयारी। चलिए तड़के के लिए मसाला तैयार करते हैं। इसमें देख सकते हैं मसाले में मैंने ज़्यादा कुछ नहीं लिया है, प्याज है, कड़ी पत्ता, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ले लिया है। तो साथ ही टमाटर भी काट के इसमें डाला है और समार को भी डाल दिया है मैंने धोकर। इसको हमें बारीक पीस लेना है। और ये तड़के के लिए मैंने इतना मसाला तैयार किया है। ये जो मसाला है दोस्तों हर घर में मिल जाता है। इसके अलावा आप खड़ा मसाला आपके पास है तो आप ले सकते हैं, फल्ली दाना भी आप ले सकते हैं। तो मैं चार से पाँच लोगों के लिए बनाने जा रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच कढ़ाई में तेल डाल दिया है। और इस मसाले को भी हमें डालना है और बढ़िया सा इसको हमें फ्राई कर लेना है तेल के साथ। तेल जब अलग होने लग जाए तब आपको इसमें मिलाना है बारीक मसाले पीसे हुए। तो धनिया, हल्दी और सब्जी मसाला डाला है मैंने, लाल मिर्च भी डाल दिया है। इसके बाद जो बरबटी हमने उबाला था उसको इसमें डालेंगे और इसको भुनेंगे कम से कम तीन से चार मिनट तक।
इसको अच्छे से भून लेना है। पहले हमें पानी नहीं डालना है इसमें। और मसाले के साथ हमने इस बरबटी को अच्छे से भून लिया है। इसमें आप चाहे तो चेक करके आप इसमें नमक मिला सकते हो। चार मिनट हो चुका है, आप पानी डालेंगे। पानी आपको इसमें ठंडा पानी नहीं डालना है, कुनकुना पानी हम डालेंगे या फिर गर्म पानी भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आपको सिर्फ दो से तीन मिनट, दो तीन बार उबाल कर लेना है आपको, बस फिर ये तैयार है सब्जी। और एक कप पानी लगभग मैंने इसमें डाल के दो से तीन बार उबाल लिया है, मतलब दो मिनट तक इसको मैंने कुक कर लिया था। अब समार डाल दिया है, सब्जी तैयार है बनके दोस्तों, बहुत अच्छी बन गई है सब्जी। और ये जो सब्जी है दोस्तों, इसको आप फ्रिज में रखते हैं तो दो दिन तक खा भी सकते हैं। जब आपका मन करे तब आप इसको गर्म करके रोटी चावल के साथ बहुत बढ़िया लगती है। तो ये देखिए थाली में मैंने परस लिया है, ये मेरी थाली है, इसमें मैंने प्याज भी लिया है और हरी मिर्च का अचार घर में बनाया था वो लिया है मैंने। और ये सब्ज़ी मेरी फेवरेट है, आपको भी बहुत पसंद आएगी, एक बार आप ट्राई करिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही है। Thank you for watching.